नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत चीन विवाद के बीच एक बड़ी खबर आ रही है। सेना के सूत्रों के हवाले से खबर है कि अरुणाचल से लापता पाँच युवकों को शनिवार को भारत को सौंपेगा चीन। इससे पहले केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने बताया था कि अरुणाचल प्रदेश से लापता हुए पाँच युवकों को चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी शनिवार को भारतीय अधिकारी को सौंप सकती है। बता दें कि चीन के तेवर तब नरम पड़े जब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और शीर्ष सैन्य अधिकारियों ने पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर तनाव कम करने के लिए भारत और चीन के बीच हुए पाँच सूत्री समझौते पर चर्चा की बैठक की। टेट पास अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की मान्यता दो साल और बढ़ेगी। शिक्षक पात्रता परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की मान्यता दो साल और बढ़ेगी। वर्तमान में इनके प्रमाण पत्रों की मान्यता सात साल के लिए होती है। बता दें कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राहुल शर्मा को इसकी मान्यता दो साल और बढ़ाने का प्रस्ताव देने का निर्देश दिया है। पारा शिक्षकों पर दर्ज मुकदमा वापस लेगी सरकार। राज्य सरकार पारा शिक्षकों पर विभिन्न थानों में दर्ज हुए मुकदमे को वापस लेगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखकर इसका अनुरोध किया है। उन्होंने कहा है कि पिछले पाँच वर्षों में आंदोलन करने वाले कई पारा शिक्षकों के विरुद्ध विभिन्न थाने में प्राथमिकता दर्ज की गई है। बता दें कि दो वर्ष पूर्व स्थानीयकरण की मांग को लेकर आंदोलन के क्रम में लगभग चालीस पारा शिक्षकों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की गई थी। झारखंड में नौ सौ इकसठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से पचहत्तर, चतरा पंद्रह, देवघर छब्बीस, धनबाद पैंतालीस, दुमका बारह, पूर्वी सिंहभूम दो सौ एक, गढ़वा सैंतीस, गिरिडीह बारह, गोड्डा सोलह, गुमला बीस, जामताड़ा छः, हजारीबाग सोलह, खूंटी इक्कीस, कोडरमा पंद्रह, लातेहार ग्यारह, लोहरदगा चार, पलामू उनतीस, रामगढ़ पंचानवे, रांची एक सौ संतानवे, साहिबगंज नौ, सरायकेला इक्कीस, सिमडेगा ग्यारह, पश्चिमी सिंहभूम छियासठ मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या उनसठ हज़ार चालीस है, जबकि तैंतालीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस लोग स्वस्थ हुए और पाँच सौ बत्तीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छियालीस लाख संतावन हज़ार तीन सौ उनासी है, जबकि छत्तीस लाख इक्कीस हज़ार चार सौ अड़तीस लोग स्वस्थ हुए और सतहत्तर हज़ार पाँच सौ छः की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस संतानवे हज़ार छः सौ चौवन मिले हैं, जबकि इक्यासी हज़ार चार सौ पचपन लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में शुक्रवार को पंद्रह संक्रमितों की मौत हुई है, जिसमें से जमशेदपुर के चार, रांची के तीन, लोहरदगा व धनबाद से दो दो, बोकारो, देवघर, जामताड़ा व पश्चिमी सिंहभूम से एक एक मरीज की मौत हुई है। बता दें कि शुक्रवार को बारह सौ तेरह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची छत्तीस सौ छिहत्तर, पूर्वी सिंहभूम इकतीस सौ तिहत्तर, रामगढ़ एक हज़ार तीन, सरायकेला नौ सौ अड़तालीस, हजारीबाग सात सौ बहत्तर, धनबाद सात सौ बावन, कोडरमा छः सौ पचासी, बोकारो पाँच सौ उनसठ, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ उनचालीस, गुमला तीन सौ बावन, खूंटी तीन सौ सत्ताईस, सिमडेगा तीन सौ उन्नीस, गिरिडीह तीन सौ पाँच, चतरा दो सौ संतानवे, देवघर दो सौ तिरपन, लातेहार दो सौ तिरपन, साहेबगंज दो सौ पंद्रह, दुमका दो सौ नौ, पलामू एक सौ पचहत्तर, लोहरदगा एक सौ तैंतीस, गढ़वा एक सौ इकतीस, गोड्डा चौरासी, पाँच।
सीएम हाउस घेरने पैदल रांची निकले सहायक पुलिस जवान, एसपी के समझाने के बाद लौटे। झारखंड पुलिस में आरक्षी पद पर नियुक्त किए जाने की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे सहायक पुलिसकर्मी शुक्रवार को पैदल ही रांची के लिए निकल पड़े। बता दें कि डीएसपी विनोद रवानी, संतोष कुमार मिश्रा, इंस्पेक्टर आदिकांत महतो आदि पुलिस अन्य अधिकारियों ने उन्हें रोका। इसके बाद सहायक पुलिस कर्मी सड़क पर जा बैठे तो एसपी अमित रेणु भी वहां पहुंचे। बता दें कि एसपी भी सड़क पर बैठकर सहायक पुलिस कर्मियों से वार्ता की। एसपी ने सहायक पुलिस कर्मियों को समझाया और भरोसा दिलाया कि उनकी हर बातें को सुना जाएगा। मनरेगा मजदूरों को समय पर हो भुगतान, सचिव। मनरेगा एवं गरीब कल्याण रोजगार अभियान के अंतर्गत चलाए जा रहे विभिन्न योजनाओं से संबंधित कार्य प्रगति को लेकर समीक्षा बैठक आयोजन हुई। ग्रामीण विकास विभाग की प्रधान सचिव आराधना पटनायक की अध्यक्षता में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा की गई। बता दें कि इस दौरान कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए। साथ ही मजदूरों के मनरेगा योजना के प्रति रुचि बढ़ाने के लिए कार्य की एवज में मजदूरी भुगतान ससमय करने पर जोर दिया गया। शिक्षकों कर्मियों के वेतन के लिए मदरसा को शीघ्र मिलेगा बकाया अनुदान, मंत्री। राज्य के गैर सरकारी मान्यता प्राप्त मदरसों के शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मियों के वेतन के लिए राज्य सरकार शीघ्र बकाया अनुदान की राशि जारी करेगी। बता दें कि शुक्रवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम तथा विधायक सुदिव्य कुमार की उपस्थिति में विभाग के पदाधिकारियों के साथ बैठक हुई। इसमें विभाग के सचिव राहुल शर्मा ने बताया कि मदरसों के बकाया अनुदान को लेकर संकल्प जारी कर लिया गया है। शीघ्र ही अनुदान की राशि जिलों को भेज दी जाएगी। सीएम Hemant Soren का मानहानि का मुकदमा स्वीकार। मुख्यमंत्री Hemant Soren द्वारा दर्ज मानहानि के मुकदमे को अदालत ने सुनवाई पश्चात स्वीकार कर लिया है। शुक्रवार को सब जज वैशाली श्रीवास्तव की अदालत में मुकदमे की स्वीकृति के बिंदु पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान मुकदमा करने का कारण बताया गया। मुख्यमंत्री की ओर से सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने बहस की। अदालत ने मामले के तीनों प्रतिवादियों गोड्डा सांसद Nishikant Dubey, social media platform Twitter और फेसबुक के खिलाफ नोटिस जारी किया है। बता दें कि तीनों को अदालत में स्वयं उपस्थित होकर या अधिवक्ता के माध्यम से 22 सितंबर को पक्ष रखने को कहा गया है। श्रमिकों को रोजगार की गारंटी देगी सरकार, बनेगी कमेटी। झारखंड में मनरेगा की तर्ज पर शहरी क्षेत्र में रोजगार गारंटी योजना से संबंधित नीतिगत निर्णयों के लिए मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक तेरह सदस्यीय कमेटी होगी। यह कमेटी श्रमिक योजना को लेकर अहम फैसला भी ले सकेगी। इसमें बताया गया है कि रोजगार की मांग करने वाला व्यक्ति कैसे आवेदन करेगा और उसके आवेदन की बाद की प्रक्रिया क्या होगी। आपको बता दें कि आवेदनकर्ता को साल में सौ दिन का रोजगार नहीं देने की स्थिति में सरकार जुर्माने के तौर पर बिना काम कराए न्यूनतम राशि का भुगतान करेगी।
लालू यादव की जमानत याचिका टली, 9 अक्टूबर को होगी सुनवाई। चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता लालू यादव की जमानत पर सुनवाई टल गई है। अब 9 अक्टूबर को सुनवाई होगी। बता दें कि यह सुनवाई आधी सजा पूरी होने के कारण टल गई। वहीं लालू की ओर से चाईबासा वाले मामले में जमानत मांगी गई है। बिजली का नया कनेक्शन अब स्मार्ट प्रीपेड मीटर के साथ। राजस्व वसूली में आ रही दिक्कत को ध्यान में रखते हुए बिजली वितरण निगम का जोर सुधारात्मक उपायों पर है। बता दें कि इसके लिए बिजली निगम अब केवल स्मार्ट प्रीपेड मीटर के साथ ही नया कनेक्शन देगा। इसके लिए आवेदक को बिजली वितरण कंपनी की ओर से सूचीबद्ध एजेंसियों के द्वारा मीटर खरीद कर लगाना होगा। आपको बता दें कि स्मार्ट मीटर की रीडिंग रिमोट कंट्रोल से ली जा सकेगी। इसमें महीना में एक दफ़ा मीटर की रीडिंग अनिवार्य होगी, जिसमें बिजली खपत से संबंधित डाटा मोबाइल ऐप या एसएमएस के माध्यम से उपभोक्ता को उपलब्ध होंगे। अफसरों की कमी, कैसे चले नक्सलियों के खिलाफ अभियान? झारखंड पुलिस में अफसरों की कमी है। राज्य के घोर नक्सल प्रभावित जिले चाईबासा, गढ़वा, गिरिडीह, रांची के अलावा रामगढ़, कोडरमा, पाकुड़ व गोड्डा में सहायक पुलिस अधीक्षक अभियान का पद रिक्त हैं, जबकि नक्सलियों के चलते चाईबासा, गढ़वा, गिरिडीह व रांची अक्सर सुर्खियों में रहता है। बता दें कि राज्य में अब तक एएसपी अभियान के पद पर केंद्रीय बल के अधीक्षक को तैनात किया जाता रहा है। सहायक पुलिसकर्मियों की बहाली ही गलत, के एन त्रिपाठी। सहायक पुलिसकर्मियों के आंदोलन पर के एन त्रिपाठी ने कहा कि सहायक पुलिसकर्मियों की बहाली ही गलत तरीके से की गई है, फिर भी हमारी सरकार सहायक पुलिसकर्मियों के लिए पॉलिसी लाएगी और कोई अच्छी व्यवस्था करेगी। बता दें कि के एन त्रिपाठी ने धनबाद के सर्किट हाउस में पार्टी कार्यकर्ताओं एवं नेताओं से मुलाकात के दौरान यह बात कही है। प्लाज्मा दान करने में पुलिसकर्मी आगे आ रहे। कोरोना संक्रमण से जूझ रहे लोगों की मदद के लिए पुलिसकर्मी लगातार आगे आ रहे हैं। कोरोना संक्रमण होने के बाद ठीक होकर काम पर लौट चुके 200 से अधिक पुलिसकर्मियों ने रांची में अब तक अपना प्लाज्मा दान किया है। बता दें कि रांची में वर्तमान में तकरीबन 400 से अधिक पुलिसकर्मी हैं जो प्लाज्मा दान दे सकते हैं। वहीं राज्य भर में जिलों के एसपी के द्वारा ठीक हुए पुलिसकर्मियों को भी प्लाज्मा दान करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। राशन वितरण की जांच के लिए प्रशासन की टीम बनी। राशन वितरण की मॉनिटरिंग करने वाले शिक्षकों को सभी जानकारी राशन डीलर नहीं उपलब्ध करा रहे हैं। कई डीलर लाभुक की पूरी सूची भी नहीं दे रहे। आधार कार्ड और अन्य जरूरी चीज़ों की जानकारी मांगे जाने पर शिक्षकों को नहीं दी जा रही है। ऐसे में डीलरों की शिकायत शिक्षकों ने जिला प्रशासन से की है। बता दें कि जिले के अब तक 122 डीलरों की शिकायत प्रशासन से की गई है। इन शिकायतों के बाद जिला प्रशासन ने टीम का गठन किया है।
सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चे से अब शिक्षक सीधे जुड़ सकेंगे। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों से अब शिक्षक सीधे जुड़ सकेंगे। शिक्षक अब विषयवार छात्र छात्राओं का व्हाट्सएप ग्रुप बनाएँगे और संबंधित विषयों में होने वाली समस्याओं का समाधान करेंगे। बता दें कि इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने तैयारी कर ली है। शिक्षक छठी से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं का विषयवार व्हाट्सएप ग्रुप तैयार करेंगे। शिक्षा विभाग की कार्यशैली से हाईकोर्ट नाराज। झारखंड हाईकोर्ट के न्यायाधीश जस्टिस एच सी मिश्रा की खंडपीठ में शुक्रवार को अल्पसंख्यक शिक्षकों के पेंशन के मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने राज्य सरकार पर लगभग 35 लाख का जुर्माना लगाया है। अदालत में शिक्षा विभाग की कार्यशैली पर नाराजगी भी जाहिर की गई है। बता दें कि अदालत ने याचिकाकर्ताओं को पचास पचास हजार का भुगतान करने का आदेश राज्य सरकार को दिया है। गुटखा बैन करने के लिए उठाए गए कदम बताए सरकार, हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस न्यायमूर्ति डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में शुक्रवार को राज्य में गुटखा बैन करने को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने राज्य सरकार से जवाब तलब किया है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि राज्य में गुटखा बैन करने के लिए सरकार की ओर से क्या कदम उठाए गए हैं और राज्य सरकार द्वारा उठाए गए कदमों का पालन हो, इसके लिए सरकार द्वारा कार्रवाई कर रही है या नहीं। उच्च शिक्षा में गुणात्मक सुधार तथा विद्यार्थियों में क्वालिटी एजुकेशन देना प्राथमिकता, सीएम। झारखंड सरकार द्वारा उच्च शिक्षा में गुणात्मक सुधार तथा विद्यार्थियों को क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए प्रतिबद्ध है और इस दिशा में लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शुक्रवार को उच्च तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग के निजीगत विषयों की समीक्षा के दौरान यह बात कही है। देवघर उपायुक्त ने एयरपोर्ट का निरीक्षण किया। देवघर उपायुक्त कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने शुक्रवार को देवघर एयरपोर्ट परिसर का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने पूर्ण हो चुके रनवे के कार्य का अवलोकन कर वास्तु स्थिति से अवगत हुए। निरीक्षण के क्रम में उपायुक्त ने चल रहे terminal building, ATC tower, fire station, power station आदि विभिन्न कार्यों का निरीक्षण कर कार्य प्रगति की समीक्षा की। रेलवे निजीकरण के विरोध में धरना प्रदर्शन। आसनसोल रेल मंडल के मॉडल रेलवे स्टेशन जसीडीह में ईस्टर्न रेलवे मेंस यूनियन के बैनर तले रेल कर्मियों ने शुक्रवार को रेलवे में निजीकरण करने के विरोध में धरना प्रदर्शन आयोजन किया। मौके पर eastern railway men's union Madhupur शाखा के सचिव अनिल कुमार राय ने बताया कि सामूहिक रूप से रेल कर्मियों ने ईस्टर्न रेलवे मेंस यूनियन के बैनर तले रेलवे के निजीकरण और प्राइवेट कंपनी के हाथों में देने तथा सेवानिवृत्त सीमा 30 या 55 वर्ष करने के विरोध में धरना प्रदर्शन आयोजन किया है। इस दौरान बताया गया कि अगर रेल को निजीकरण तथा प्राइवेट कंपनी के हाथ में देने का प्रयास करेंगे तो बाध्य होकर रेलकर्मी बृहद रूप से आंदोलन करेंगे एवं रेलवे का चक्का जाम करेंगे।
विधायक सीता सोरेन की बेटियाँ ने हेमंत से मांगा जवाब। झामुमो जामा की विधायक सीता सोरेन की विरासत को संभालने के लिए राजनीतिक रूप से सीता सोरेन की दो बेटियाँ राजश्री सोरेन एवं विजयश्री सोरेन खुलकर राजनीतिक जंग के मैदान में सोशल मीडिया के माध्यम से उतर चुकी हैं। बता दें कि राजश्री सोरेन ने ट्वीट करते हुए पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और झामुमो को ऑफिशियल ट्विटर हैंडल को मेंशन करते हुए पूछा है कि मुझे यह देखकर बेहद दुख हो रहा है कि मेरी मम्मी झामुमो पार्टी की विधायक सीता सोरेन जी के द्वारा लिखे गए खत का 18 घंटा से ज़्यादा वक्त हो गया, लेकिन इस मामले में अभी तक कोई संज्ञान नहीं लिया गया। इस खामोशी का क्या तात्पर्य है? चतरा एसपी ने की मासिक अपराध समीक्षा बैठक। चतरा एसपी ऋषभ कुमार झा ने मासिक अपराध समीक्षा बैठक की। इस क्रम में उन्होंने उग्रवाद, अपराध और तस्करों के खिलाफ अभियान में तेजी लाए जाने पर बल दिया। उन्होंने कहा कि किसी भी सूरत में समाज विरोधी कार्यों की संलिप्त रहने वाले के साथ शिथिलता नहीं बरती जाएगी। पुलिस उनके खिलाफ कार्रवाई को लेकर लगातार छापेमारी अभियान चला रही है। तीन बसों पर प्रशासन ने की कार्रवाई। सरकार द्वारा राज्य के अंदर बस चलाने की हरी झंडी दिए जाने के बाद कुछ बस मालिकों को शुक्रवार को प्रशासन के हत्थे चढ़ना पड़ा। बता दें कि पिछले कई दिनों से जिला प्रशासन को यह सूचना मिल रही थी कि कुछ बस मालिक अपने बसों को दूसरे राज्यों में भी भेज रहे हैं, जिसमें यात्रियों की भारी संख्या देखी जा रही है। इसके बाद प्रशासन ने पूरी तैयारी के साथ नवा बाजार चेकपोस्ट पर धावा बोल दिया। वहां मौजूद यात्रियों से भरी बस को अपने टारगेट में लिया और जांच की तो पाया गया कि कई बसें सरकारी नियमों की धज्जियां उड़ाते हुए बिहार जा रही थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर अवश्य करें। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप पर अवश्य भेजें। Thank you.